नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD constable भर्ती 2018, जिसमें आवेदन की प्रारंभिक तिथि क्या रहेगी, जॉब लोकेशन, टोटल पोस्ट है, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले पाने के लिए अभी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन करें ताकि आगे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD constable भर्ती 2018, जिसमें टोटल पोस्टें चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन है, जिसकी पूरी जानकारी, जिसमें आवेदन की जो आरंभिक तिथि है वो 17 अगस्त 2018 रहेगी और अंतिम तिथि 19 सितंबर 2018 रहेगी। पहले जिन विद्यार्थियों ने इसमें आवेदन कर दिया उन्हें दोबारा से आवेदन करना नहीं होगा। अब नए सिरे से आवेदन शुरू होंगे 17 अगस्त 2018 से। जनरल ओबीसी की फॉर्म फीस इसमें सौ रुपये रहेगी और महिला और एससी एसटी की इसमें कोई फीस नहीं होगी। जिसमें जॉब का स्थान होगा वो पूरे भारत में ऑल इंडिया होगा। जिसमें आयु सीमा की हम बात करें तो न्यूनतम कम से कम आपकी अठारह और अधिकतम आपकी तेईस होनी चाहिए और एस सी एस टी व ओ बी सी को इसमें छूट दी गई है। जैसे हम एस सी की बात करें तो एस सी में इसमें पाँच वर्ष की छूट दी गई है, वहीं ओबीसी की बात की जाए तो उन्हें तीन वर्ष की छूट दी गई है। एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष की, S C plus S T plus S B C के लिए, जिसमें टोटल पोस्टें चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन रहेगी। जैसे हम बात करें बीएसएफ में कुल कितनी पोस्टें हैं, जैसे हम बात करें बीएसएफ की तो जिसमें पुरुषों की अगर बात की जाए जनरल की तो सात हज़ार चार सौ सतहत्तर पोस्टें रहेगी, वहीं ओबीसी में तीन हज़ार दो सौ सड़सठ रहेगी और वहीं एससी की बात की जाए तो दो हज़ार तीन सौ इक्यावन रहेगी और एसटी की बात करें तो एक हज़ार तीन सौ इकतालीस रहेगी। अब महिलाओं की बात करें बीएसएफ में तो जनरल में है वो एक हज़ार तीन सौ छब्बीस, ओबीसी में पाँच सौ पचहत्तर और एससी की बात की जाए तो चार सौ बारह और एसटी में दो सौ पैंतीस। सीआईएसएफ की हम बात करें तो पुरुषों के लिए है वो जनरल में चौरानवे, ओबीसी में सैंतालीस और एससी में छब्बीस और एसटी में तेरह। महिलाओं के लिए बात की जाए सीआईएसएफ में तो जनरल में तेरह, ओबीसी में पाँच और एससी में दो और एसटी में जीरो, कोई पोस्ट नहीं है। अब हम बात करें एसएसबी में, एसएसबी में जनरल की है वो तीन हज़ार चार सौ पचास और ओबीसी में ओबीसी की एक हज़ार चार सौ बीस और एससी की एक हज़ार इकतालीस और एसटी की छः सौ दस। महिलाओं की बात की जाए एसएसबी में तो जनरल की है वो एक हज़ार इक्यावन, ओबीसी की चार सौ सत्तर और एससी की तीन सौ अड़तीस और एसटी की एक सौ उनसठ पोस्टें रहेगी। वहीं हम बात करें सीआरपीएफ में तो सीआरपीएफ में पुरुषों के लिए जनरल की बात की जाए तो जनरल में सबसे ज़्यादा पोस्टें सीआरपीएफ में है, जिसमें जनरल में दस हज़ार दो सौ तिरसठ, ओबीसी में चार हज़ार दो सौ तीस और एससी में तीन हज़ार आठ सौ उनचालीस और एसटी की बात की जाए तो एक हज़ार पाँच सौ छियासी।
वहीं सीआरपीएफ में महिलाओं की बात करें तो जनरल में आठ सौ छप्पन, ओबीसी में तीन सौ अठानवे और एससी में तीन सौ अट्ठाईस और एसटी में बारह रहेगी। अब हम बात करें आईटीबीपी में तो आईटीबीपी में पुरुषों के लिए जनरल में है वो एक हज़ार आठ सौ बयासी और ओबीसी में सात सौ छब्बीस और एससी में पाँच पाँच सौ तैंतीस और एसटी में तीन सौ छियासठ और महिलाओं की बात की जाए जनरल में आईटीबीपी में, में तो महिलाओं के लिए तीन सौ चौंतीस, ओबीसी में है वो एक सौ अट्ठाईस और एससी में सतानवे और एसटी में साठ रहेगी। एआर असम राइफल जिसमें पुरुषों की बात की जाए तो जनरल में एक हज़ार दो सौ बारह, ओबीसी में चार सौ अड़तालीस और एससी में दो सौ नब्बे और एसटी में नब्बे। वहीं असम राइफल में महिलाओं की बात की जाए तो जनरल में 404, ओबीसी में 150, एससी में छियानवे और एसटी में 115। अब हम बात करें एनआईए जिसमें पुरुषों के लिए जनरल में पाँच, ओबीसी में दो और एससी में जीरो और एसटी में एक। महिलाओं के लिए इसमें कोई पोस्ट नहीं। अब हम बात करें एसएसएफ की तो जिसमें पुरुषों के लिए जनरल में 212, ओबीसी में पिचहत्तर और एससी में अड़तीस और एसटी में सैंतालीस। महिलाओं की बात की जाए एसएसएफ में तो जनरल में चालीस, ओबीसी में अठारह और एससी में दस और एसटी में सात, जिसमें कुल पद है वो चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन है। वेतन नियमानुसार मिलेगा। क्वालिफिकेशन की बात की जाए योग्यता की तो अभ्यर्थियों के पास दसवीं पास होना अनिवार्य है। शारीरिक योग्यता में बात करें पुरुषों के लिए तो हाइट 170 सेंटीमीटर, चेस्ट 80 से पिचासी, पाँच किलोमीटर रनिंग रेस होगी इसमें, जिसमें 24 मिनट का समय मिलेगा पुरुषों को। महिलाओं की बात की जाए तो हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रनिंग है, जिसमें रेस आपको एक पॉइंट छः किलोमीटर आठ मिनट तीस सेकंड का समय मिलेगा। चयन प्रक्रिया आवेदन का चयन शारीरिक दक्षता और लिखित परीक्षा और ऑनलाइन परीक्षाओं के आधार पर किया जाएगा। अगर आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन और कौन सी पोस्ट सबसे अच्छी है और महिलाओं के लिए कौन सी पोस्ट सबसे अच्छी है तो आप नीचे देख सकते हैं, जिसमें डिस्क्रिप्शन व फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो का, जिस पे ओके करने के बाद आप देख पाओगे कि कौन सी पोस्ट है वो सबसे अच्छी है और महिलाओं के लिए कौन सी अच्छी है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन व फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक मिल जाएगा। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी ऐसी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए अभी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब से संबंधित या कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।